Hello friends, welcome to Phulwari. आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे plants की जो hanging basket में इजीली ग्रो हो जाते हैं, जो hanging basket के लिए एकदम परफेक्ट plants हैं। hanging basket का एक बेनिफिट ये होता है कि वो थोड़ी सी जगह में भी सेट हो जाते हैं। आजकल काफ़ी लोग अपार्टमेंट्स में रहते हैं जहाँ इतना स्पेस नहीं होता कि पॉट्स में plants लगा सकें, तो उनके लिए hanging basket परफेक्ट ऑप्शन होता है। वैसे भी hanging basket में लगे plants बहुत खूबसूरत लगते हैं। hanging basket में plants लगा के आप अपनी बॉल बालकनी या किसी भी कॉर्नर को सुंदर बना सकते हैं। तो आइए जानते हैं कि कौन-कौन से ऐसे plants हैं जो hanging basket के लिए एकदम परफेक्ट हैं। पहला है वॉन्डरिंग ज्यू। वॉन्डरिंग ज्यू एक पेरेनियल plant है। ये hanging basket में बहुत सुंदर लगता है। देखिए इसकी जो लीव्स होती हैं इस पर ये डिज़ाइन होता है और पीछे से ये पर्पल कलर की होती है। वॉन्डरिंग ज्यू में भी दो, दो तीन टाइप की वैरायटी होती है। जैसे देखिए जो ये लीव्स है इनका अलग कलर है, ये मतलब आगे से भी पर्पल है और पीछे से भी पर्पल है और इस टाइप से इसमें लाइनिंग है। और जो ये वाली लीव्स हैं ये अलग है, दोनों ही बहुत खूबसूरत लगती हैं। ये एकदम इजीली कटिंग से इजीली ग्रो हो जाता है और ये वॉन्डरिंग ज्यू इजीली ग्रो होने वाला, तेज़ी से ग्रो होने वाला plant है। hanging basket में भी बहुत खूबसूरत लगता है, ये पानी में भी बहुत अच्छे से चलता है। नेक्स्ट है सिंगोनियम। सिंगोनियम भी hanging basket में बहुत सुंदर लगता है। सिंगोनियम भी एक पेरेनियल plant है और ये इजी टू ग्रो और लो मेंटेनेंस plant है। इसको बहुत ज़्यादा तेज़ धूप की रिक्वायरमेंट भी नहीं होती। इस plant के लिए एक दो घंटे की धूप भी काफ़ी होती है। सिनोनियम्स, सिंगोनियम्स की भी काफ़ी वैरायटीज़ आती हैं। जो इसकी डार्क वैरायटी होती है वो hanging basket के लिए एकदम परफेक्ट होती है। उससे ये क्या होता है, पूरी बास्केट भर जाती है, जो बहुत खूबसूरत लगती है। देखिए ये है पॉर्चुलका। पॉर्चुलका या मॉस रोज़ hanging basket के लिए एकदम परफेक्ट plant होते हैं। इस समय चूँकि सुबह का टाइम है, जब धूप होती है तब इसके ये फ्लावर्स खिलते हैं। ये देखिए कितनी सारी बर्ड्स आई हुई हैं। जब थोड़ी धूप होती है और ये सारे फ्लावर्स खिल जाते हैं तो ये बहुत खूबसूरत लगता है। इस समय तो मॉर्निंग का टाइम है, इसलिए देखिए ये फूल खिले हुए नहीं है। ये भी एक पेरेनल plant होता है। पॉर्चुलका की जो देसी दो वैरायटी होती है, एक देसी वैरायटी और एक हाइब्रिड वैरायटी। जो देसी वैरायटी होती है वो समर में उसमें फ्लावरिंग जैसे होती है और विंटर में ख़त्म हो जाती है, तो उसको उसी पॉट में लगे रहने दीजिए। देखिए ये जैसे मेरा लास्ट ईयर का plant है, मैंने इसको ऐसे इसी में लगा छोड़ दिया था और विंटर में ये इसमें फ्लावरिंग नहीं हुई, ऐसे ही रहा और इस समय फिर इसमें देखिए फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है। जो इसकी हाइब्रिड वैरायटी होती है वो थोड़ी डेलिकेट होती है, वो एक सीज़न में फ्लावरिंग करने के बाद नेक्स्ट सीज़न तक नहीं रह पाती है। पर जो इसकी ये देसी वैरायटी होती है ये काफ़ी हार्डी होती है और ये काफ़ी टाइम तक आपके गार्डन में बनी रहेगी। plant है जेट plant. जेट plant भी hanging basket में बहुत सुंदर लगता है। जेट plant भी इजी टू ग्रो और लो मेंटेनेंस plant है। इसे पानी की बहुत कम ज़रूरत होती है क्योंकि ये सेकुलेंट वैरायटी का plant है। जेट plant पे हमने वीडियो अपने चैनल पे शेयर की हुई है, यदि आपको देखनी हो तो वो आई बटन पे शो हो रही है, आप क्लिक करके देख सकते हैं। ये भी hanging basket में बहुत सुंदर लगता है। इसको भी, इसको आप फुल सनलाइट में रखिए। ये समर में बहुत तेज़ी से ग्रो होता है और विंटर में थोड़ी सी इसकी ग्रोथ रुक जाती है। plant है baby sunrose plant. Baby sunrose plant hanging basket में बहुत सुंदर लगता है। ये देखिए इसमें कितने सारे ये फ्लावर्स आ रहे हैं। ये इसकी लीव्स भी बहुत खूबसूरत खूबसूरत लगती है, एकदम ग्लॉसी ग्लॉसी सी इसकी लीव्स रहती हैं। ये सेक्युलेंट वैरायटी का plant है। जब धूप होती है तो इसमें ये फ्लावर्स धूप में इसके खिल जाते हैं। इसे फुल सनलाइट में रखना चाहिए। जितनी अच्छी धूप इस plant को मिलती है उतनी अच्छी फ्लावरिंग इसमें होती है। ये भी एक पेरेनल plant है। इसे पानी बहुत कम चाहिए होता है। ओवर वाटरिंग से ये plant ख़राब हो जाता है। hanging basket के लिए बेबी सनरोज़ एक परफेक्ट plant है। plant है मनी plant. मनी plant भी hanging basket में बहुत सुंदर लगता है। मनी plant तो मोस्टली सभी घरों में होता है। मनी plant कटिंग से भी इजीली लग जाए। इसे गुड लक plant भी कहा जाता है। ये इंडोर भी बहुत अच्छे से चलता है और आउटडोर भी बहुत अच्छे से चलता है। है पर्पल हार्ट। पर्पल हार्ट भी hanging basket में बहुत सुंदर लगता है। ये भी इजी टू ग्रो और लो मेंटेनेंस plant होता है। इसमें ये देखिए, ये जो पिंक कलर के फ्लावर्स ये आते हैं ऊपर से, ये बहुत खूबसूरत लगते हैं। देखिए, ये जब hanging basket में ऐसे लटकता है तो बहुत सुंदर लगता है। इसको फुल सनलाइट में रखिएगा। इसको पानी की भी कम ज़रूरत होती है। ओवर वाटरिंग से ये plant ख़राब हो जाता है। hanging basket में बहुत खूबसूरत लगता है। plant है स्पाइडर plant. स्पाइडर plant भी hanging basket में बहुत सुंदर लगता है। स्पाइडर plant भी लो मेंटेनेंस plant होता है। इसको फुल सनलाइट में ये रखिएगा। देखिए, जब हम इसको स्पाइडर plant लगाते हैं तो कुछ दिन बाद देखिए, ये मैंने कुछ दिन पहले लगाया था और इसके नीचे से इस टाइप से ये plant निकलने लगते हैं। जब ये hanging basket में लगता है और पूरा बास्केट भर जाता है तो बहुत सुंदर लगता है। और जब ये थोड़ा plant बड़ा हो जाता है, इसमें बीच में से रनर निकल के आते हैं और उसमें छोटे छोटे वाइट फ्लावर्स होते हैं जो बहुत देखने में बहुत सुंदर लगते हैं। तो आप hanging basket में एक स्पाइडर plant भी लगा सकते हैं। ये सब plants hanging basket में आप भी लगाइए और अपने घर को सुंदर बनाइए। ये सभी plants hanging basket में बहुत सुंदर लगते हैं और बहुत इजीली चल जाते हैं और कोई ख़ास इनकी मेंटेनेंस नहीं करनी पड़ती। आ, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कीजिए और plant से रिलेटेड कंटेंट के लिए PHULWARI को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए plant के साथ। Till then bye bye.